हेलो फ्रेंद्स वेलकुम तु यू के तैयारी आज हम डिसकस करेंगे जॉर्स बनार्ड सौ से रिलेटिद कुछ इंपोर्टेंट क्रेस्टन को तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले देख लेते हैं इसका जो टाइम पिरियड है जॉर्स बनार्ड सौ का 1856-1950 है इसका जो टा मेरे जो जैन्म हो था 26-26-1856 को दप्लीन में अगर धीडलीन में था जा बीस जुलाई 1856 चटीक है नेक्स तो रही वां सिंज बैसने कि नाम उतल जीट है Elizabeth Girly, next race में, what was a G.V.Saw father's name, father's name, G.V.Saw' k rejo कार-saw, ठीक है? इसमें एक चीज़ यह बहर है, G.V.Saw के father थे तो वह क्या काम करते थे? वह एक stockbroker थे, डबलीन में ही अपने जो घर के स्पास ही, वह रिस टोक ब्रोकिंग का काम किया करते थे. जीए आप नहीं है इस क्या थे एतक एक अद्रॉमेटिस्ट थे एट्रभी सॉष प्लेज़ के जो प्लेज है, जो प्लेज ने लिखे हुए हैं तो उसमें हैं तुम मस्ट टॉपन लिदेगों डीज़ अपस दिखाई दें गल दूदुदि अपस़िते हैं और दिखाई तो जी बी सौ ने कितने प्ले लिखे हैं तो 58 प्ले लिखे हैं नेक्स रहा है, ही रोट थॉट प्रोवकिंग प्लेज एंट फाउंडेट द फेविएन सोसाइटी ही गॉट नॉबल प्राइज फॉर लिट्रेचर इन 1925, वू इस ही तो इसमें दिये कि ही रूट थॉट प्रोवकिंग प्लेज, वो कैसे प्लेज लिखा करते थे था नोब १्र प्रोवकिंग जा वाले फिट रिकांब लिखा करते थे और उन्होंने फेवज सोसाइटी की स्ताफना की थी और उनको he got Nobel Prize किसके लिए मिला था Nobel Prize लिट्रेचर में Nobel Prize मिला था 1925 को तो उनका नाम क्या है वो है George Bernard सो ठीक है तो George Bernard सो जिन्होंने फेवियन सोसाइटी की स्थाफने की और 1925 में Nobel Prize मिला था लिट्रेचर के लिए तो वो थे George Bernard सो नेक्स्ट है my mother did not hate anybody nor love anybody whose mother ठीक है तो यह एक कोड है जिसमें जीवी सो ने कहा है कि मेरी मा क्या करती है किसी से भी नफरत नहीं कर सकती और न और लव अनिबड़ी और हर किसी को प्यार भी नहीं कर सकती ठीक है तो यह कहा था जीवी सो की मदर ने फिर है whom did सो कॉल his second father और musical father किसने कहा है सो को कि वह मेरी second father है और musical father भी है second father भी बताया अपना और musical father तो वह बताया है George John Wendler-Lean है ठीक है यह नाम है उनका जिन्होंने कहा था कि शो क्या है उनके second father है और एक musical father भी उनकी है ठीक है next question is who made saw quite famous in America by his production of his place ठीक है तो किसके द्वारा famous हुए थे किसके production में ठीक है तो Richard Wentzfeld के production के द्वारा G.B. Shaw के जो प्लेस है वो famous हुए थे अमेरिका में फिर Arms and the Man had its first production at Avenue Theatre Novemberland Avenue, London ठीक है तो कब जो Arms and the Man जो first production हुआ था 21st April 1894 को हुआ था फिर Arms and the Man is an anti-romantic comedy it is in Arms and the Man जो anti-romantic comedy है वो three acts में है कितने act में है three act में next time Arms and the Man I sing is the English translation of Latin words what are these Latin words ठीक है तो आम and the Man I sing जो पुरा जो टाइटल है वो हुआ इंग्लिस ट्रांसलेशन है किसका Latin words का ठीक है तो वो जो Latin words है वो क्या है वो है आर्मा वर्म क्यों कहना हूँ ठीक है इसका ही ट्रांसलेशन है Arms and the Man I sing next question है Arms and the Man Candida Candida of man destiny and you never can tell are तो यह pleasant play का है ठीक है next है the title of Arms and the Man has been taken from the first line यह line कहां से लिए गई है Arms and the Man का जो title है वो हो the anide की first line से लिया गया है next है the basic theme of the arms and the man is the anti-romantic attitude of love and war पर यह जो इसकी जो theme है next है play pleasant and unpleasant war produced in the year ठीक है play pleasant and unpleasant परेजिए बनी तो यह 1898 को प्रीश रूई थी next question is which play of Shaw is an attack on military heroes and idealistic gallery of war and wars okay कौन सा प्रीज़ तो प्रेशन बारे में बताए गया है तो वह है Arms and the Man next is my parents went their own way and let me go mine whose comment is this your comment किसका है ये जीवी सो का है next is in 1887 जीवी सो एडिटेट आ रेवलेंटरी बुक एंद कंटेंप्री सोचिलिस the book is ठीक है तो एक फिबियन एशे क्यों की काफी परसीद बुक है जीवी सो की next question is in 1887 जीवी शो एडिटेट आ रेवलेंटरी बुक एंद किया था इसमें की रेवलेंटरी बुक और जो उसमें बताया किया था वह था पर दिरह यह कहा है और जीटिकल बारे में बताया गया है जी बृःषोका ही ड्रमा है Next question is Which drama is an excellent farce on English spelling and phonetics तो कौन सा drama है जिसमें की excellent farce केंगे की swang रचा गया है English spelling and phonetics का तो वो जी बृःषोका काफी famous drama है वो है पिग मेलियन तीक है Next the influence of opera is tracked in act 3rd of तीक है तो opera से प्रभावित है एक्ट 3rd है वो किसका है वो है मैनन शूपर मेन का नेक्स डे शौग वस मच इन्फिलनेस्ट बाइ अमेरिकन ओथर ऑफ फ्रॉगेस और पौवर्टी हिस अलेक्ट्ट्वर कानवर्टेट हीम तो सॉशिलिस्ट हूई इस दा अमेरिकन ओथर तो शौक के बारे में बताएगे कि शौक बहुत प्रभावित हुए थे एक American author के progress and poverty से तो जिसको कि उन्होंने क्या किया थे एक convert किया था लेक्टर को अपने socialism के लिए थीक है कहां पर किसमें उस subject के बारे में बात की गई है तो वो ड्रामा है दपेग मेलियन जो जी भी शौका ड्रामा है नेक्स्ट क्वेशन है इसमें Captain Brassbounds conversion is repealed with Captain Brassbounds का जो conversion है जो परिवर्तन के बात कर रहे हैं वो तो किसको लेकर के कर रहे है किसके साथ में तो वह है जो बदला लेने की जो भावना है होती है उनको लेकर के वो बदलने के बात कर रहे हैं फिर जॉन बूल्स Other Island is a comedy about जॉन बूल जॉन अधर आइलेंड जो comedy है वह हो किसको लेकर के है वह हो इरिस politics को लेकर के है next year Jeevi Shaw finished Man and Superman in 1903 इंट वस प्रडूस्ट ओन तीक है जो Jeevi Shaw की जो Man and Superman है वह हो 1903 को पूरी लिखी गई थी इंट वस प्रडूसट रूद और यह प्रडूस्ट कभ होई थी यह 23rd माई 1905 को प्रडूस्ट हुए थी next year Shaw calls Man and Superman तो Jeevi Shaw ने Man and Superman को क्या कहा है a comedy and philosophy कहा है next question is what a man is he man who said ये कहा गया है arms and the man में सर्जेस के द्वारा what a man is he man सर्जेस नहीं कहा है फिर है the personality of Napoleon becomes of the subject नेपोलियन परसनेल्टी के बारे में बात की जा रही है man of destiny में next day captain saunter appears in the captain saunter character लिया गया है heartbreak house से next day dawn zone in hell is related with dawn zone hell एक scene है जो man and superman का है फिर है wife warren affairs in wife warren affairs किसे संबन दित है तो ये एक character है Mrs. Warren profession में ठीक है जी विश्वा का जो play है जो साथ में इसका जो publish कब हुई है ये भी देख लेते हैं Mrs. Warren profession जो है ये publish हुआ है 1890 में 1890 में साथ में है man and superman तो ये है 1905 में publish हुआ है फिर है any is in तो any character है man and superman के next day my lady is the film based on and saws शोक के अ फिर में है ये ये है पेग्मेलियन में ये तो तो Professor Higgins का जो character होता है वह हो जो है पैग मेलें में एक यह character होता है फिर a fatality of revenge is the subject of जी कहते है तो यह subject is a fatality of revenge यह है Captain Brass Bounds Conversion का Next question is discussion on parent-child relationship is the subject of जो discussion है parent-child relationship का तो यह किसमें हो रहा है यह Miss Serenius में है Miss Serenius जो कि J.P. Shaw का play है इसमें discussion हुआ है parent-child relationship पे फिर a funny is the first play deals with ठीक है तो funny is the first play जो play है तो वह हो किस पे है वह religion पे है Next is in 1891 Shaw wrote a two ties on तो 1819 में Shaw के द्वारा लिखा गया थे एक प्रबंद पर लिखा गया था वह option के द्वारा ठीक है फिर है give me a goddess work to do and I will do it who said यह किस ने कहा है यह और इंथा ने कहा है इन अपल कार्ट में next time when was George Bernard Shaw died तो George Bernard Shaw की जो dead हुए थे